अगर आप अपने पैसे को कहीं इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं और आप अपनी इन्वेस्टमेंट पे सेफ रिटर्न प्राप्त करना चाहते हैं तो आज का वीडियो आपके लिए है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Post Office की 5 बेहतरीन योजनाओं के बारे में, जिसमें हमारी गवर्नमेंट ने अक्टूबर दिसंबर क्वार्टर में सभी Post Office scheme के इंटरेस्ट रेट में इजाफा किया है। तो चलिए एक एक करके इन स्कीम के बारे में जानते हैं। तो हेलो एवरीबॉडी, मैं हूं CA finalist Rajeev and welcome to yet another video of FinFleet. First है PPF यानी PUBLIC Provident Fund. ये एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट स्कीम है। इस स्कीम में आप मैक्सिमम 15 साल तक अपने पैसे को इन्वेस्ट कर सकते हैं। आपको इस स्कीम में 7.1% का इंटरेस्ट रेट देखने को मिल जाता है। आप इस स्कीम में जो भी पैसा इन्वेस्ट करते हैं उस अमाउंट पे आपको इनकम टैक्स के सेक्शन 80C के तहत डिडक्शन देखने को मिल जाता है। इस स्कीम में कोई भी भारतीय यहाँ पे इंडिविजुअल अकाउंट या जॉइंट अकाउंट, इन दोनों में से कोई भी एक अकाउंट ओपन कर सकते हैं। इस स्कीम में वैसे पर्सन जो अनसाउंड माइंड के हैं वो भी अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। आप इस स्कीम में मिनिमम 500 रुपये से अपनी इन्वेस्टमेंट की शुरुआत कर सकते हैं और आप एक साल में मैक्सिमम 1.5 लाख रुपए तक इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर आप एक फाइनेंशियल ईयर में इस स्कीम की मिनिमम अमाउंट 500 रुपया डिपॉजिट नहीं करते हैं तो आपके PPF अकाउंट को डिसकंटिन्यू कर दिया जाएगा। अगर आप इस स्कीम में हर वर्ष 1.5 लाख रुपया डिपॉजिट करते हैं तो आपको 15 साल के बाद आपका टोटल डिपॉजिट अमाउंट हो जाएगा 22,50,000 रुपया और आपको मैच्योरिटी पे यानी कि 15 साल के बाद 40,68,209 रुपया देखने को मिलेगा। सेकेंड है KISAN VIKAS PATRA। जैसा कि हम सभी लोगों को पता है कि हमारी सरकार देश के नागरिकों को बचत की आदत को बढ़ावा देने के लिए टाइम टू टाइम नई नई स्कीम लाते रहती है। उनमें से एक योजना है KISAN VIKAS PATRA। यह योजना बेसिकली उन लोगों के लिए स्टार्ट की गई थी जो कम रिस्क लेना पसंद करते हैं। इस स्कीम में आप जो भी पैसा इन्वेस्ट करते हैं वो एक पीरियड के बाद आपको डबल होकर मिलता है। इस स्कीम में आप सिंगल अकाउंट या जॉइंट अकाउंट, इन दोनों में से कोई भी एक अकाउंट ओपन कर सकते हैं। इस स्कीम में मिनिमम 1000 रुपये से अपनी इन्वेस्टमेंट की शुरुआत कर सकते हैं और इस स्कीम में मैक्सिमम अमाउंट इन्वेस्ट करने की कोई भी लिमिट नहीं रखी गई है। इस स्कीम में आपको इंटरेस्ट रेट 7% का देखने को मिल जाता है। इस स्कीम में आप जो भी पैसा इन्वेस्ट करते हैं वो पैसा आपको 123 महीने में डबल होकर मिलता है। फॉर एग्जांपल, अगर आप इस स्कीम में 5 लाख रुपया एक बार में इन्वेस्ट करते हैं तो 123 महीने के बाद आपको 10 लाख रुपया मिलेगा।
थर्ड है post office monthly income scheme. इस स्कीम में आपको एक बार में एक लमसम अमाउंट इन्वेस्ट करना पड़ता है। उसके बाद आपको इस स्कीम में मिलने वाले इंटरेस्ट को आपके हर मंथ आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। इस स्कीम में आप मैक्सिमम पाँच साल के लिए अपने पैसे को इन्वेस्ट कर सकते हैं। इस स्कीम में आप सिंगल अकाउंट या जॉइंट अकाउंट इन दोनों में से कोई भी एक अकाउंट ओपन कर सकते हैं। इस स्कीम में आपको माइनर अकाउंट ओपन करने की भी फैसिलिटी दी जाती है। इस स्कीम की करेंट इंटरेस्ट रेट की बात करें तो है सिक्स पॉइंट सेवन परसेंट। आप इस स्कीम में मिनिमम एक हज़ार रुपये से अपनी इन्वेस्टमेंट की शुरुआत कर सकते हैं। वहीं अगर आप इस स्कीम में इंडिविजुअल अकाउंट ओपन करते हैं तो आप इस स्कीम में मैक्सिमम साढ़े चार लाख रुपए तक इन्वेस्ट कर सकते हैं। वहीं अगर आप इस स्कीम में ज्वाइंट अकाउंट ओपन करते हैं तो आप इस स्कीम में मैक्सिमम नौ लाख रुपए तक इन्वेस्ट कर सकते हैं। वहीं अगर आप इस स्कीम में साढ़े चार लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं तो आपको हर मंथ दो हज़ार पाँच सौ तेरह रुपया देखने को मिलेगा। फोर्थ है TERM DEPOSIT. आपको इस स्कीम में बैंक एफडी से ज़्यादा इंटरेस्ट रेट देखने को मिलता है। इस स्कीम को पोस्ट ऑफिस में बैंक एफडी के नाम से भी जानते हैं। इस स्कीम में कोई भी भारतीय जिनकी उम्र 18 वर्ष या इससे ज़्यादा है वो यहाँ पे अपना सिंगल अकाउंट या जॉइंट अकाउंट इन दोनों में से कोई भी एक अकाउंट ओपन कर सकते हैं। इस स्कीम में आप एक साल से लेकर पाँच साल के लिए अपने पैसे को इन्वेस्ट कर सकते हैं। इस स्कीम में आपको इंटरेस्ट रेट डिफरेंट पीरियड के लिए डिफरेंट डिफरेंट देखने को मिल जाता है। अगर आप इस स्कीम में एक साल के लिए अपने पैसे को इन्वेस्ट करते हैं तो आपको यहाँ पे 5.5% का इंटरेस्ट रेट देखने को मिलता है। वहीं अगर आप इस स्कीम में अपने पैसे को दो साल के लिए इन्वेस्ट करते हैं तो आपको यहाँ पे 5.7% का इंटरेस्ट रेट देखने को मिलता है। वहीं अगर आप इस स्कीम में अपने पैसे को तीन साल के लिए इन्वेस्ट करते हैं तो आपको यहाँ पे 5.8% का इंटरेस्ट रेट देखने को मिलता है। वहीं अगर आप इस स्कीम में अपने पैसे को पाँच साल के लिए इन्वेस्ट करते हैं तो आपको यहाँ पे 6.7% का इंटरेस्ट रेट देखने को मिलता है। अगर आप इस स्कीम में पाँच साल या इससे ज़्यादा पीरियड के लिए अपने पैसे को फिक्स करते हैं तो आपको इनकम टैक्स के सेक्शन 80C के तहत आपने जो भी पैसा इन्वेस्ट किया है उस अमाउंट पे आपको इनकम टैक्स के सेक्शन 80C के तहत डिडक्शन देखने को मिलता है। फिफ्थ एंड लास्ट है आरडी यानी recurring deposit. ये पोस्ट ऑफिस की स्मॉल सेविंग स्कीम है जहां पे आप बिना रिस्क लिए अच्छा रिटर्न प्राप्त कर सकते हैं। इस स्कीम में कोई भी भारतीय यहाँ पे सिंगल अकाउंट या ज्वाइंट अकाउंट इन दोनों में से कोई भी एक अकाउंट ओपन कर सकते हैं। इस स्कीम में आपको इंटरेस्ट रेट 5.8% देखने को मिल जाता है। इस स्कीम में आप मिनिमम सौ रुपये हर महीने से अपनी इन्वेस्टमेंट की शुरुआत कर सकते हैं और इस स्कीम में मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट करने की कोई भी लिमिट नहीं रखी गई है। इस स्कीम की मैच्योरिटी पीरियड की बात करें तो है पाँच साल।
आपको इस स्कीम में लोन की भी फैसिलिटी देखने को मिल जाती है। आप अगर इस स्कीम में एक साल के बाद आपका टोटल डिपॉजिट अमाउंट अगर 2 लाख रुपए है तो आपको उसका 50% यानी कि 1 लाख रुपए तक लोन देखने को मिल जाता है। अगर आप इस स्कीम में दस हज़ार रुपये हर महीने इन्वेस्ट करते हैं और आप अपनी इन्वेस्टमेंट को 5 साल के लिए कंटिन्यू करते हैं तो 5 साल के बाद आपका टोटल अमाउंट इन्वेस्ट किया गया हो जाएगा 6 लाख रुपया और आपको मैच्योरिटी पे मिलेगा छः लाख छियानवे हज़ार नौ सौ अड़सठ रुपया। तो आपने आज के इस वीडियो में जाना Post Office की 5 बेहतरीन योजनाओं के बारे में। अगर आप इन स्कीम के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो इन स्कीम के ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं। इन वीडियो का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, आप चाहें तो वहां से जाकर इन वीडियो के बारे में और अधिक जानकारी ले सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया हो। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इन्वेस्टमेंट की ऐसे ही नई वीडियो में।